श्री गनेशाय नमहा, नमस्कार दोस्तों, ये राशी फल है 28 और 29 दिसंबर 2021 का कुम्ब राशी के लिए, जी हाँ, कुम्ब राशी का 28 और 29 दिसंबर 2021 का राशी फल, चलिए दोस्तों सबसे पहले जानते है 28 तारिक, ये दिन आप के लिए कैसा रहने वाला है? ये राशी फल चंटर राशी पर आधरित है चंदरमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ा ön आते है वो चंदरमा की स्थिदी लेकर आती है इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़दा प्रभावीत करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में अश्टम भाव में गोचर करेंगे ये दिन आपके लिए कई मामलों में अच्छा सावित होगा और इस दिन आपके लिए कई मामलों में सतरता भी बरतनी पड़ेगी इस दिन को आपको अचानक से धनपाप्ती हो सकती है आपका रुका हुआ पैसा इस दिन आपको मिल सकता है उन पैसों की जिनकी आप कई दिनों से वेट कर रहे थे वो आपका पैसा जो कही पर फसा था वो इस दिन आपको मिल सकता है इस समय में आपको विदेश आत्रा से इलाब होगा अगर आप विदेश जाकर सेटल होना चाहते है तो इस दिन शुरुवात कर सकते है जो लोग ISK exam देना चाहते है, competitive exams के लिए तेयारिया कर रहे है, पढ़ाई से जुड़ी कोई नई शुरुवात करना चाहते है, तो दिन आप के लिए अनुकुल रहेगा इस समय में स्वास्त्य का ख्याल आपको जरूर रखना है, बिमारिया आपको घेर सकती है, वात रोग रख्त विकार आधी में कष्ट मिलने की संभावना रहेगी, इस समय में आपके शरीर में एनरजी की कमी भी रह सकती है, अश्टम भाव में चंद्रमा किस्तिती पारिवार कलकलेश बढ़ा रही है आपको इस दिन क्रोथ पर नियंत्रन रखना जरूरी होगा तोल मोलकर बोलिएगा नहीं तो आपकी किसी से इस दिन लड़ाई हो सकती है गर परिवार में शांती बनाय रखने की कोशिश जरूर करें इस समय में यात्राय संबल कर करनी होगी उपाय करनी ही है तो जरूरत की सारी चीज़े साथ लेकर जाएं इस समय में विद्यार्थियों का पढ़ाई में मन नहीं लगेगा विद्यार्थियों के लिए उपाय करना इस समय में जरूरी है क्यूंकि इस दिन अगर कोई exam या competition आती है तो मेहनत ज्यादा करनी होगी लापरवाही कर सकते हैं अगर आप हाउस वाइफ हैं तो इस दिन आपके उपर काम का प्रेशर ज्यादा रह सकता हैं स्वभाव में चिर्चिडा हट नजर आएगी आपको भी क्रोध से बचना होगा संतान या फिर आपके दामपतिसुक में कुछ परेशानिया भी इस समय में आ सकती है जिसकी वज़े से आप इस समय में मानसिक चिंताओं में घिरे रह सकते हो इस समय में अपनी चीजों का खास ख्याल आपको रखना होगा इस समय में कीमती चीजे गुम हो सकती है चीजों की चोरी होने की संभावना भी है इस समय में अगर कोई कागजी कारवाया कर तो वहाँ पर भी आपको सतर्कता बरत्नी जरूरी होगी कोई भी काम बिना देखे बिना परखे ना करें दोस्तो इस दिन आपके स्वभाव में काफी उतार चड़ाव देखने को मिलेगा आप इस दिन निगेटिविटी से घिरे रह सकते हो किसी भी काम में आपका पूरा मन नहीं लगेगा इसलिए उपाय जरूर करें इस दिन आपके लिए औरेंज रंका इस्तिमाल करना शुब रहेगा और नव अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है साथ ही इस दिन आप हरे रंकाय उपयोग भी करते हो तो आपके लिए अच्छा ही रहेगा दोस्तो अगर इस दिन आप घर से किसी काम के लिए निकलते हो तो चार हरी इलाइची अपने जेब में ले लिजे इस से आपको फायदा होगा अगर आप इस दिन हरी मुंग की दाल इलाइची या हरे कपड़े का दान करते हो तो भी आपके लिए अच्छा रहेगा नकारत्मक उर्जा समाप्त हो सकती है इससे आपका दिन शुब रहेगा कामों में सफलता मिलेगी और मन शान्त रहेगा इस दिन मंदिर में भगवान का दर्शन करने जरूर जाए और मंदिर के मुखे गुलक में एक रुपए का सिकाद जरूर डाले चलिए अब जानते है 29 तारिक आपके नाम दिखेगा इस दिन आप शांत रहोगे स्थीर रहोगे उर्जावान रहोगे और आपको दिन भर प्रसंदता की अनुबुती रहेगी ये दिन आपके लिए अपने परिवार जनों के साथ किसी तूर पर या किसी यात्रा पर जाने की प्लानिंग करने के लिए काफी रहेगा लेकिन इस समय में आपको समय की कमी रह सकती है हो सकता है यात्रा के लिए या कई जाने का प्लान तो हो लेकिन आप समय ना निकाल पाए ये संभाव ना भी बनी हुई है अगर करियर की बात करे तो ये समय आपके लिए काफी बिजी रहेगा काम का बोजा ज्यादा और रहेगा कोई extra काम भी करना आपको इस समय में पढ़ सकता है लेकिन ये चीज़े आप के लिए आसान होगी ये सारे काम आप आसानी से कर पाओगे स्टूडन्स के लिए भी ये दिन कापी अच्छा रहने वाला है स्टूडन्स को अच्छे समाचार इस समय में मिल सकते है स्टूडन्स को अपनी मेहनत का पूरा फल मिलने की संभावना बनी हुई है बिजनेस करने वालों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा बिजनेस में अच्छे Results मिलेंगे करीब-करीब सारी चीजे आप ही के हिसाब से होती हुई दिखाई दे रही है भविशमे अगर आपको कोई नया व्यापार शुरू करना है तो उसकी planning कर सकती है नया व्यापार इस समय में शुरू करने की योग भी बन रहे है इसलिए डटकर मेहनत करे सब कुछ मेहनत से मिलता है कामों से मिलता है भाग्य के भरों से बैटने वालों को कभी कुछ भी नहीं मिलता लेकिन मेहनत का फल अवश्य मिलता है इसलिए प्रयास करना हमारे हाथ में है आप प्रयास जरूर करे आगे दिन अच्छे है इस समय में आ आपके सितारे इस समय में स्थीरताव शांती फैला रहे हैं लव लाइफ के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा समय थोड़ा बीजी चल रहा है फिर भी साथ वक्त गुजारने के लिए समय अच्छा है पार्टर के साथ कोई जगडा या मनमुटाव है तो वो इस समय में दू जरूर करें इस समय में आप जीवन में आगे बढ़े भागे भी आपको पूरी तरह से साथ दे ही रहा है अगर स्वास्ते की बात करते हैं तो इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा स्वास्ते के लिए दिन पूरी तरह से सकारत्मक है मानसिक तोर पर आप फिट र रहे थे उनमें भी आपको आराम इस समय में मिल सकता है इस दिन पीले रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और इस दिन तीन आंक आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों यह राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद